थलो दोस्तों स्वागत है मेरी यूटूब चनल एडवांस लाइब पर आप इस क्रीट में देख पा रहे हैं मैंने स्पाइस मनी का रिटेलर आईडी मोबाइल पर खोल रखा है इस स्पाइस मनी आईडी पर काफी सारा सर्विस एक साथ एक फी आईडी पर आपको मिल जाता है मोबाइल रिचार्ज हुआ, DMT हुआ, स्पाइस मनी, ATM हुआ, AAPS हुआ AAPS में खास बैलेंस इंक्वाइरी, विड्रॉल और मिनी स्टेट में निकलता है deposit का option नहीं है, और यह deposit का option कोई भी AAPS portal में नहीं है और साथ में aim pause भी मिल जाएगा आपको, और नया एक feature इसमें add हुआ, spice money में add हुआ है वो है cash collection, जो काभी सारी लोग इसको cash collection, cash drop या फिर CMS के नाम से जानते हैं इसमें काभी सारा company जूड़ा हुआ है, जो आपका CMS का करते हैं, पिश्कित में देख पार है, बहुत सारा company है इसी company का आप CMS या फिर cash collection या cash drop आप कर पाएंगे यह जो spice money का ID है, अभी एक offer चल रहा है, और offer के दोवारान आपको free of cost में ID मिल जाएगा spice money का ID, और साथ में आपको distributor भी free में मिल जाएगा, free of cost में जो distributor मतलब यह daily distributor नहीं है, sub distributor है, आप स्क्रीन में देख पार है, एक offer चल रहा है अभी यह 31 March 2021 तक चलेगा, और इसमें distributor ID जो है, वो free of cost दिया जा रहा है और साथ में unlimited आप retailer ID बना पाएंगे distributor ID पर, और साथ में retailer ID भी आपको free of cost मिल जाएगा अगर कोई spice money ID distributor हो या retailer ID हो लेना चाहते हैं, तो मेरे स्क्रीन में आप देख पार है, मेरा एक number, स्क्रीन में आप एक number देख पार है इस number पे आप WhatsApp करिए, और एक बार बता दू, spice money का एक offer चल रहा है, जिसमें distributor ID free of cost में मिल जाएगा sub distributor और साथ में retailer ID भी free of cost है, जो sub distributor बनेगा, वो unlimited retailer ID बना सकता है, सिर्फ दो मन्त के लिए ये offer जो है, वो 31 March 2021 तक चलेगा, इसके अंदर आप जितना चाहे retailer ID बना सकते हो, sub distributor लेने के बाद, अगर कोई spice money का sub distributor या फिर retailer रिटेलर सिर्फ लेकर काम करना चाहते है, तो नीचे एक number दिख रहा है आपको, ये WhatsApp number है, इस WhatsApp में आप WhatsApp करके पूरी जानकारी ले सकते हैं